News18 India पर लगातार आप हमारे साथ बने हुए हैं, क्योंकि आज तीसरे चरण का चुनाव Bihar में हो रहा है, तीसरे और आखिरी चरण का चुनाव, जिसके बाद ये साफ हो जाएगा, कम से कम ईवीएम में हो जाएगा कैद कि अब की बार किसकी सरकार। तो बिहार विधानसभा चुनाव की पल पल की कवरेज हम आपको दिखा रहे हैं। और देखिए, सबसे पहले तो हम आपको कटिहार की ये तस्वीरें दिखाते हैं। इन तस्वीरों को देखिए, ये लोग पानी को किस तरह से एक तालाब को पार करते हुए इस तरह से अपनी साइकिल कंधे पर उठाकर, जज्बा देखिए वोट देने का कि पानी को पार करते हुए ये लोग अपना वोट देने जा रहे हैं। यानी कि ये लोकतंत्र की स्पिरिट है, ये लोकतंत्र की मजबूती है कि किस तरह से लोग पानी की परवाह नहीं कर रहे हैं, सड़कें नहीं हैं, दिक्कत है, लेकिन बावजूद उसके देखिए Bihar के कटिहार से वाकई में एक तरह से इंस्पायर करने वाली ये तस्वीरें आती हुई, जहां पर आज अंतिम चरण में, क्योंकि 15 जिलों की 78 सीटों पर वोटिंग है, इन लोगों को आप देखिए Bihar के कटिहार से किस तरह से पानी का सामना करते हुए, पानी को क्रॉस करते हुए जा रहे हैं। मुश्किलें बहुत हैं, लेकिन ये तय है कि आज उनका दिन है, ये उनका अधिकार है वोट देने का, साथ ही साथ उनका कर्तव्य भी है। और इस वजह से कोई साइकिल को अपने कंधों पर लाद कर, कोई अपने कपड़े ऊपर करके, किसी भी तरह से इस मुश्किल को पार करते हुए आगे बढ़ते हुए। शेष जी, ये तस्वीरें अगर आप भी देख पा रहे हैं, ये तस्वीरें क्या कहती हैं? नेता चाहे भले ही पांच साल तक जनता के लिए कुछ ना करे, लेकिन ये तस्वीरें बहुत कुछ कहती हैं। मैं आपके पास आऊंगी शेष जी, लेकिन मुझे चंद्रमोहन बुला रहे हैं, तो एक बार मैं चंद्रमोहन का रुख करती हूँ। जी जी चंद्रमोहन।
बिल बिल्कुल देखिए, महुआ में अभी हम खड़े हैं एक बूथ पर और यहाँ पर जेडीयू की जो कैंडिडेट हैं आसमा प्रवीण, वो यहाँ पर पहुंची हैं। अभी इनसे हम बात कर लेते हैं सीधे। ये बताइए, चारों तरफ आप जा रही होंगी, घूम रही होंगी, लोगों से बात हो रही है, क्या मुद्दे क्या हैं जिसको लेकर आप जनता के बीच में हैं?
अभी तो बेसिकली मेरी जो मुद्दा है विकास का ही मुद्दा है और अमन शांति समाज में रहे, बस यही मेरा प्राइमरी स्ट्रैटेजी है। और मैं चाहती हूँ कि हेल्थ, शिक्षा, इस पर ज़्यादा काम करूँ। और आज फैसला होगा, मतदाता मतदान के लिए निकल गए हैं। बहुत सारे बूथों पे मैं होके आ रही हूँ और अभी वैशाली स्कूल में आई हूँ और यहाँ बहुत शांतिपूर्वक हर जगह मतदान हो रहा है, कहीं कोई परेशानी नहीं। और आ, हमने जो काम किया अब मतदाता के ऊपर ही आ, यकीन कर सकते हैं और बाकी ऊपर वाले हैं। और बस वेट करना है।
क्या आशा और उम्मीद है?
आ, आशा है मतदाता मेरे ऊपर यकीन करेंगी, यहाँ के सारे लोग यकीन करेंगे और भगवान भी है। और मेहनत कभी आ, जो कर्म करते हैं वो कभी बेकार नहीं जाता, मुझे आशा और उम्मीद है।
तो उसी को लेकर आप घूम रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, धन्यवाद भैया।
तो ये आसमा प्रवीण है जो घूम रही थी यहाँ पर, बूथ पर पहुंची हैं। और एक और बात।